इसी बीचे का और बड़ी और एहम खबर मुख्यमंत्री नायब सैनी का दिल्ली दौरा तीन दिनों की दिल्ली दौरे पर हैं और आपको बतादी कल से दिल्ली दौरे पर हैं सुबा नौ बजे नीती आयोग की बैठक में शामिल होंगे और शाम को सी एम कॉन्क्लेव में भी हिस्सा लेंगे दो दिनों का ये सी एम कॉन्क्लेव है आज और कल दिन दोनों ही कारेक्ट्रों में मुख्य मंत्री शामिल होंगे ये बड़ी और एहम खबर नीती आयोग की बैठक होनी है कुछी देर में और इसमें शामिल होते वे नजर आएंगे हर्याना के मुख्य मंत्री तो ये बड़ी और एहम ख़बर मापको बता रखे हैं तो नीति आयोग की बाठक आज होनी है जिसमें हर्याना के मुख्य मंत्री भी शामिल होंगे आपको बता दे कि काफी एहम है ये बाठक तो गावर्निंग कांसिल की बाठक होनी है और आपको बता दे कि नीती आयोग की जो अध्यक्ष है वो प्रधान मंत्री नरीन्द मोदी है आपको ये भी जानकारी दे दे कि ये बैठक काफी एहम है और बजट में अपने राज्यों के प्रती पक्षपात के आरोप में विपक्ष के जो मुख्य मंत्री है वो इसमें आज हिस्सा नहीं ले रही है लेकिन अगर हम बात करे हर्याना के मुख्य मंत्री की तो आज इस बैठक में शामिल होंगे और नीती आयोग की ये बैठक होनी है जादो जानकारी के लिए बात करेंगे दिली से समवादता अप राजीता श्री हमारे साथ जुड़ गई है अप राजीता आज नीती आयोग की बात पूर बैठक होनी है और नायब सैनी इस बैठक में शामिल होंगे पूरी जानकारी इस बैठक को लेकर बिद्धर राश्री और नौ बिद्धर यह एहम बैठक सुरू होने वाली है प्रदान मंत्री नरिमोदी की अट्रश्टा में यह बैठक की जाए कि तमाल लाज्यों को लाज्यों की मुक्रमंत्री को उपस्त जहराता हाला की हमें देखा था जिस तरीके से जब बजट पेश किया गया था जिसके लिए बाद ही पक्ष द्वारा इंज्या ब्लॉग के द्वारा रगातार प्रोटेस्ट किया गया था और एक साग वाईकोट की आगया है नीटी आयोग की मीटिंग को लेकर वहीं इंज्या ब्लॉग का एक हिस्टा टीम्सी भी होता है जिसकी बेंगॉल की वर्ष बेंगॉल की प्रियेम मम्ता बारा जीब कल ही दिली पहुच चुकी है नीटी आयोग में इस मीटिंग में हिस्टा लेने के लिए शूत्रों की मारे तो कावा चारा है एक उस्पेशल डिमांड है उनकी जो आज टेबल पर पेश करने वाली है तो यकर हम बात करते हैं तो उनके द्वारा हाला कि कल कहा गया था कि मैं बताता हूं हाला कि तरफ से अभी कुछ पर जवाब नहीं आया तेखने वाली बात है कि कौन-कौन से प्रदेश को मुख मंत्री नीटी आयोग के मीटिंग में हिस्टा लेते हैं अगर हर्याला के मुख मंत्री नायतिं सेनी कल भी जिल्री पहुंच चुके थे आज सबहे नौ बज़े वह भी नीटी आयोग के मीटिंग में हिस्टा लेने वाले बिल्कल, और सेम की कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौस 10-4बजर भाज़ीं-ता-पार्थी धकॉंटर में हिह वाली हैep और सुभ्थ 9बजर गा corporations में इस प्रफ़त मैं शामिल होंगे एक हमके पस्ते हैं ngay तरीके से मीटिंग होने वाली है कि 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 तरीके से जो सब्कार की एकार की उजनाय worked जब का राज में उन तमाम सीजों को डिसक्षिस किया जाएगा। ताही दूट जब कि नहीं तकी दित इस तरह से क्या उन है राज्जी अगर्श की लिए जाएगी। त्रभी उन जगए करके जिसक्रशन स्की जाएगी डीचेल में इस तरीके से क्या रनी तियार है। क्या कुछ चीज़े रहने वाली है, साथ ही क्या केंदर के योजनाए है, उसकी तरीगे से पहुच पारी है या नहीं पहुच पारी है, ये तमाम चीज़ों को, इस हम कह सकते हैं, ये जो दो दिन का जो धी हम बीचे की स्रीम कॉनक्रेक होने वाला, उसमें डिसकस करता हो और जानकारी और बातचीट के लिए नजर बनाए रखेगा, अपडेट आप से लेंगे, तो आपको बता दे, सुबा नीती आयो की बैठक होनी है, नौ बजी लगभगी बैठक होगी, मुखिमंत्री नायव सैनी इस बैठक में मौजूद रहेंगे और शाम को पांक्लीव में शामिल होंगे